आरोप लगाए। लोकसभा चुनाव में विपक्ष की हार की हताशा से अभी तक शायद राहुल गांधी जी उभरे नहीं हैं। अब वो मार्केट के इन्वेस्टर्स को भी गुमराह करने की साजिश रच रहे हैं। आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। कहां फ्रेजाइल फाइव और आज top five, fastest growing economy in the world. पूरी दुनिया इस बात को आज स्वीकार करती है। प्रधानमंत्री NarendraModi जी ने देश को आश्वस्त किया है कि इस टर्म में देश विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रही है और ये साधारण उपलब्धि नहीं है। पूरा विश्व इसको गहराई से देख रहा है, बड़ी गंभीरता से देख रहा है, समझ रहा है कि ये आगे आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में होने जा रहा है। कि पिछले 10 वर्ष के सफलतापूर्वक मोदी सरकार के, के कार्यकाल में हमारा मार्केट कैप पहली बार 5 ट्रिलियन डॉलर से अधिक हुआ है, यानी 400 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मार्केट कैप का कीर्तिमान प्रधानमंत्री मोदी जी के कुशल नेतृत्व में भारत ने प्राप्त किया है। और आज भारत का जो इक्विटी मार्केट है, ये पहली बार विश्व की 5 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं की जो मार्केट कैप है उसमें से एक भारत बना है। उसमें हम ये, ये भी जानते हैं भली भांति कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो पीएसयूज लिस्टेड है मार्केट में, उसका भी जो मार्केट कैप है वो लगभग 4 गुना मोदी सरकार के कार्यकाल में बढ़ा है।